बात करेंगे पाकिस्तान को भारती क्रिकेट टीम ही बचा सकती है बेहाल पाकिस्तान में फरवरी मार्च में चैंपियन्स ट्रॉफिय होनी है पाकिस्तान हर कीमत पर चाहता है कि भारती क्रिकेट टीम वहाँ पर आए मैच खेले ताकि कुछ पैसे बन जाए लेकिन भारत साफ कर चुका है कि आतंगबाद और किर्किट साथ साथ नहीं चलेंगे हर कीमत पर भारत को बुलाना चाहता है पाकिस्तान खबर है कि पाकिस्तान किर्किट बोर्ड ने BCCI को लेटर भी लिखा है और कहा है कि टीम इंडिया चाहे तो हर मैच केलकर लाहर से स्वदेश लोट सकती है अगर इंडियान टीम सिक्योरिटी रिजन्स की वज़े से पाकिस्तान में नहीं रहना चाहती है तो हर मैच के बाद चंडी गड़िया फिर दिली वापस जा सकती है दो मैच के बीच लगबख एक फीक का डिफरेंस है इसलिए भारती टीम वापस जा सकती है चेंपियन्स ट्रोफी 19 फरवरी से 9 मार्स तक है मैच लाहौर कराची रावलपिंडी में है भारत के मैच सीमा के पास लाहौर में है ताकि जाद से जादा फैंस जो है वहाँ पर आ सके वर्डे वर्ड कप 1996 के बाद ये पहला मौका है जब पाकिस्तान को किसी ICC इविंट की मेजबानी दी गई है जानकारी के मुदाबिक हाली में भारत के विदेश मंत्री एजशंकर की पाकिस्तान गयात्रा के दौरान भी भारती टीम के पाकिस्तान जाने पर चर्चा हुई थी एज्य शंकर और पाकिस्तान के विदेश मंत्री शागडार के बीच कई बार बाचीत के दौरान इस मुद्धे को उठाये गया था इस यात्रा के बाद PCB की उम्मीदे जाकी है हलाकि इस पर अब तक कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया है चैंपियन्स टॉफी में इंडियन टीम का पाडिसिपिट करना काफी इंपोर्टेंट है अब चाहें वो पाकिस्तान में हो या फिर हाइब्रिट मॉडल के तहट किसी और देश में हो अगर रोहिश शर्मा की ब्रिगिट पाकिस्तान नहीं जाती है तो PCV और ICC मिलकर किसी और जगह पर मैच प्लान करेगी क्योंकि अगर इंडियन टीम इस मैच में नहीं होगी तो मैच में एक्साइटमेंट नहीं रहेगा तो PCV का BCCI को लेटाय टीम इंडिया चाहे तो हर मैच खेलकर लाहौर से स्वदेश लोट सकती है अगर इंडिया इंडिया टीम सेक्योरिटी रीजन्स की वज़़से पाकिस्तान में नहीं रहना चाती है तो हर मैच के बाद वो चंडी गाड़िया फिर दिल्ली वापस जा सकती है दो मैच के बीच लगपक एक वीक का डिफरेंस है इसलिए भारती टीम वापस जा सकती है इस तरह से मैच प्लाइन के गए है भारत को चेंपियन्स ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान बुलाना चाहता है PCB चेंपियन्स ट्रॉफी 19 फर्वरी से 9 मार्च तक होनी है और आपको बता दे कि इसके मैच लाहौर, कराची और रावलपिंडी में होने है PCB ने भारत के साथ मैच के लिए लाहौर का जो वेन्यू है वो चुनाए क्योंकि ये इंडियन बॉर्डर के पास है भारत के तीन मैच शेडूल है जिन में सिवांगलादेश के साथ 20 फर्वरी को, पकिस्तान के साथ 23 फर्वरी को और 2 मार्च को न्यूजिलाइन के साथ मैच होना है ड्राफ्ट शेडूल के अकॉर्डिंग, संभाविस सेमी फाइनल और फाइनल के साथ भारत के सारे मैच लाहौर में होने है इंडिया वर्सिस पाकिस्तान का मेन मैच जो है वो एक मार्च हो होना है लेकिन ऐसे में ये मैच खेलती हुई टीम इंडिया नजर आई गी या नहीं है ये बड़ा सवाल है मनोज जोशी स्पोर्ट्स एडिटर हमारे साथ इस पर चर्चा करने के लिए जूर गए है साथ ही हमारे साथ राना बाबर हयात वरिश खेल पत्रकार जोड़ गए है रिजवान हेदर किर्किट विशलेशक हमारे साथ जोड़ गए है पाकिस्तान से लेकिन सबसे पहले मनोज जोशी जी आपसे मैं शुरू करना चाहूंगी क्या लग रहा है पाकिस्तान की Champions Trophy को लेकर जिसमें पाकिस्तान उमीद लगा ये बैठा है कि भारत की टीम यहाँ पर खेलने आएगी अभी फिलाल कोई फैसला तो नहीं हुआ है लेकिन पाकिस्तान Cricket Board की तरफ से BCCI को एक Letter जरूर लिखा गया है कि अगर टीम चाहे तो मैच खेल कर वापस भी जा सकती है क्योंकि मैच जिस तरह से शेडियूल किये गए है एक वीक का गैप है देखिए जो पाकिस्तान Cricket Board है वही काम कर रहा है जो एक होस्ट को करने चाहिए मेचबान को करने चाहिए अगर हम होते तो शायद हम भी यही काम करते लेकिन यहां सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि जो MOU है MOU यानि ICC के जो MOU पर जो साइन किये हैं सभी सदस्ते देशों ने उसमें बहुत साफ तर पर एक सुरक्षा की चिंता भी जाहिर की गई है कि अगर आपको में चाहिए का कोई स्रुक्षा की चिंता है सीक्योटी का कोई िंता है तो आप बढ़ें और उसको फिर हाइब्रेट मौडल पर आयोजिट किया जा सकते है और हाइब्रेट शब्द भी जो है तो उस पे भारत की भागेदारी, क्रिकेट की भागेदारी में कह रहा हूँ, तो वो संभव नहीं है, बहुत मुश्किल है, क्योंकि एक अन्य मौके पर भारत के जो विदेश मंतरी हैं, और भारत के जो ग्रह मंतरी हैं, दोनों ने बहुत साफ तोर पर कह दिया था कि आप भ PCCI जब तक कोई ब्यान अधिक्रत तोर पर नहीं देता ऐसा पाकिस्तानी मीडिया का कहना है कि तब तक उसे अंतेम नहीं माना जा सकता और लेकिन जो हमने हकीकत बताई ग्राउंड रियलिटी बताई वो यही है कि ग्रह मंतरी विदेश मंतरी अपने पहले ही ब्यान दे चुक की मिटिंग हुई थी लेकिन जो भारत में विदेश मंतराले के जो प्रवक्ता है उन्होंने बहुती साफ तोर पर कहा रंदीर जैस्वाल साब ने कहा कि ऐसी कोई मिटिंग मिटिंग तो हुई लेकिन इस पर कोई क्रिकेट पर कोई चर्चा नहीं हुई है तो अब यह आंडाना मिट आनकि चाहूंगी कैसे देख रहे हैं आप इसी इंपरैंट में में जाहा कि बरफेर भारत की टीम पाकिस्तान आए और आकर यहां पे चेंपिन्स टॉफी में हिस्सा ले बिलकुल उसी तरह जिस तरह पाकिस्तान की टीम भारत गई और जाकर पाकिस्तान की टीम ने भारत में जो वर्ल्ल कप है उसमें पार्टी स्पेट किया तो पाकिस्तान का तो हर क्रिकेट फ लेने दीजिये प्लीज, मुझे मैं सारी चीजों को इसमें जो भी एक दो मिनिट हैं उसमें मैं आपके सामने पेश करूँगा, आपके सामने मुद्दा रखूँगा, बात ये है कि अभी पाकिस्तान में एक SEO की कॉनफरेंस हुई है, वो कॉनफरेंस कोई पाकिस्तान की कॉन लेकिन बाद में हमें पता चला कि नई जी भारत उसमें नासिफ आ रहा है, बलके भारत का एक हायर डेलिगेशन आ रहा है, जिसकी सरवराही यहां के जो फॉरन मिनिस्टर हैं, डॉक्टर S. जैशंकर, वो कर रहे हैं और वो यहां पे आए, और आकर उन्होंने यहां पर उ कुछ अच्छी यादें भी छोड़ कर गए, उन्होंने अपने ट्वीट में पाकिस्तान की गवर्मेंट का, प्राइम मिनिस्टर का, पॉरन मिनिस्टर का और पाकिस्तानी अवाम का शुक्रिया भी अदा किया, और बीच में उनकी मुलाकात भी हुई, अब तो अविसली इ के सेनेरियों के तोर पे लेते हैं, ये एक इंटरनाशनल कानफरेंस थी, अगर इसमें एस जैशंकर साब पाकिस्तान की सेक्योरिटी जो मेजर्मेंट्स हैं, जो सेक्योरिटी मेजर्स हैं, उनके ओपर भरोसा करके, पाकिस्तान आ सकते हैं और पार्टिसिपेट कर सकते हैं पाकिस्तान के कुछ हाई आफिशल्स के साथ वो कुछ चैट से ज्यादा बेहतर बात्चीत भी कर सकते हैं तो I think so कि फिर सिक्यूरिटी की पुने आज पे मेरे ख्याल में फिर टीम इंडिया को भी जो है वो ये नहीं कहना चाहिए कि हम नहीं जाएंगे क्योंकि आपके एक फॉरन मिनिस्टर यहाँ पे इसलामाबाद में आके क्याम कर चुके हैं रह चुके हैं अपनी मौनिंग बॉप की वो तस्मीरें भी शेयर कर चुके हैं और पाकिस्तान गॉवर्मेंट ने यह बादा किया है कि जो भी टीम यहाँ पे आएगी कर रही है कि हम आपको presidential level की security फराहम करेंगे जस लाइक जिस तरह से हमने स.जै शंकर साब को presidential level की security फराहम की और स्कून से दो दिन यहाँ पे रह के गए पलस अब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में कहा है कि चलिए अगर आपको security का भी कोई मसला है नहीं यकीन आ रहा हमारे उपर, हाला कि आपके विदेश मंत्री यहां से होके गए हैं, नहीं यकीन आ रहा, तो फिर यह कर लेते हैं कि आप मैच के लिए और चले जाएं अब इस पर BCCI डेसाइड करेगा कि क्या फैसला होता है BCCI की तरफ से, लेकिन मेरे दो सवाल है यहां पर, वो दो सवाल यह हैं कि अगर विदेश मंत्री एज़ेशंकर वहाँ पर आये थे, तो वो सिर्फ और सिर्फ S.C.O. समिट के लिए, पाकिस्तान के साथ किसी भी तरह क कोई दुपक्षी बाचीत नहीं होई है, क्योंकि साफ यह कह दिया गया है कि आतंग बात, और अगर आप भारत और पाकिस्तान के बीच सम्मन्द चाहते हैं, व्यापार चाहते हैं, तो यह दोनों चीज़े एक लेवल पर नहीं हो सकती, उसी तरह से हम कह रहे हैं, कि एक त क्योंकि आतंग बात को लेकर हर मुद्दे पर भारत खड़ा रहा है और हर मुद्दे पर हमने बात रखी है, कि आतंग बात बिलकुल भी परदाश नहीं किया जाएगा, और पिछले कुछ दिनों के अगर हम बात करें, किस तरह के हालाद, इसलामाबाद, राची, रावल प सुरेरे, उसके बावजूद, ऐस जैशंकर आए, और वो एक इंटरनाशनल इवेंट के लिए आए, वो सांफ क्या गया, स्यों समिट, स्यों समिट, स्यों समिट के लिए वो आए, पर किसी भी तरह की कोई बाची, दोपक्षी बाची जिसका जिक्र, तुकि ये कहा भी जा रहा था कि प्रधान मंतोरी नेरेंड रुमोदी आते, आप नवाश मस्चरिफ की तरफ से पूर प्रधान मंतोरी हमा haba in the government की नुमाइंदा है, वो इस इस बीडिजाद इनको डिसाइड करना है हम तो बात कर रहे हैं कि जो होनी चाहिए मैं यह कहता हूं कि अगर यह जो आप जितने मुद्दे बता रही हैं कि टेररिजम है जो है वो प्रॉस बार्डर टेररिजम है सारी चीजें आप जो बता रही है चलिए एक बार हम इसको मान लेते हैं लेकिन इसका हल बैट करी निखलेगा ना इसका हल एक दूसरे के ऊपर इlzामात लगा के कितने अरुसे से लगा रहे है कोई हल निकला इसका हल तह भीनिकलेगा जब दोनों देशों के बड़े मिलकर बैटेंगे इसके ऊपर कुछ चीज नहीं होगी बातचीत के बगएर तो कोई मसला हल नहीं होता है दुनिया ने तो बर्ड बोर्ड लग लेकर भी क्या पाकिस्तान पर भरोसा किया जाना चाहिए शिम्ला से लेकर लाहर समझोते बातचीत करके देखा तो उसके बाद क्या हुआ पाकिस्तान का डबल स्टेंड आपने इंट्रो में भी बताया, 96 के वर्ल्ड कप के बाद, ICC की एक बड़ा टोर्नमेंट, चैंपिन्स टॉफी पाकिस्तान के हिस्से में आई है, और पाकिस्तान के क्रिकेट फैन्स और PCP चाहेगा कि इंडिया जरूर आए यहां पर आकि इस पर पार्टिस्पेट करें, I understand क के बीच में पॉलिटिक्स दोनों मुलकों के जो तालुकात हैं बहुत ज्यादा अच्छे है नहीं, बलके हैं ही नहीं आजकल तो, लेकिन पाकिस्तान भी पिछले साल जैसे बताया बापर साबने के लिए, अब देखे, I understand आप जो बात कर रही हैं, कि आपके रिजर्वेश को भी वेलकम नहीं करते, जब आपके हमाँ वर्ड कप था तो तब तो आपने ऐसी कोई बात नहीं की, पाकिस्तान लास्ट टेम बाइलेटरल सीरिस भी खेलने गया था इंडिया, 2013-12 में, तो पाकिस्तान ने इनिशेटिव लिया, पाकिस्तान जाके वहाँ पे सीरिस खेल क है, लेकिन जब-जब पाकिस्तान की बार ही होती है, तो तब ही हमें यहमसायल क्यूं देखने को मिलते हैं, यह इस तरह की बाते देखने को मिलते हैं? भई देखे, पाकिस्तान की तीम, विजवा पाकिस्तान को इंडिया खिलने आना है या नहीं आना है या आपका क्रिकेट बोर्ड पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड डिसाइड करेगा इंडिया नहीं कि हम वेलकम ही नहीं करें आप आएंगे तो स्वागत ही है ना ठीक है ठीक है दो बाते आप एक पहली बात आपकी होगी जो आप कह रहे थे कि क्रॉस बाड़र टारिजिसम है तो पाकिस्तान के सब कोई तालुक नहीं है लेकिन पाकिस्तान वहां पर गया फिर आपने बोला सेक्योरटी का मसदा है पाकिस्तान में इसलिए नहीं आ रहा तो स्क्यूरिटी का ये अंडर्स्टेंड कि जब इंडिया आएगी तो जाहर है कि मजीद स्क्यूरिटी उनको डेमांड होकी उनकी जैसे बाबर सब्सब्स ने बताया है सारी टीमें, और रोलेस सारी टीमें आ रही हैं, इंगलेंड, न्यूजिलेंड, साउध अफ्रेगा, औस्टेलिया, ये टीमें असानी से आती नहीं, पहले उनकी पूरी टीम्स आती हैं, आके पूरे वो चेक करके जाती हैं, जाके फिर वो अपनी रिपोर्ट सब्मिट कराती हैं, कि जी हाँ, हम जाके होके आए हैं, और हमारी जो मर्जी के मताबिक, जिस वगारा, जो भी पाकिस्तान या ICC, जो भी इसाबिताब होगा, वो देखेंगे, आपको बहुती वी वी आईपी तरीके सापाएंगे, आके आप मैच खेलेंगे, और वहां से जो भी 35-40 मिंट की फ्लाइट है, दुबारा इंडिया वापस चले जाएंगे, और ये दो तीन और आप भेजिये, अपनी जिस तरह की भी टीम भेजनी है, वो आके जाके रिपोर्ट सब्मिट करवाएं, आप को एक रिजर्वेशन सामने रखेंगे तो फिर बात चलेगी ना, अब खाली ही खावाई बात हैं कि ट्राइरिजम की बिनात पर नहीं आना, तो वो बात सेक्योरिटी को लेकर जो आप जिकर कर रहे हैं, लेकिन सवाल फिर आकर घूम फिर के वहीं रुख जाता है कि किस तरह की गतिविदिया पकिस्तान की तरफ से बॉर्डर्स पर हम देखते हैं, और बार-बार यही कहा जाता रहा है कि अगर एक तरफ आप मैच की बात करते है एक तरफ आप अच्छे रिष्टो की बात करते हैं, आप व्यापार की बात करते हैं और फिर आप ऐसा करिए कि तरहरिजम आ जाता है, ठीक है ठीक है, मनो जी हमारे साथ इस पर जुड़े हैं और वो इस पर जबात देंगे, मनो जी आपने दोनों ही मैमानों को सुना जो प भारत आ सकती है अगर वो वहाँ पर स्टे नहीं लेना चाहते हैं तो देखिए यहां दो बाते हैं, एक तो सुरक्षा वाली बात है जिसमें कुछ भी असा वैधानिक नहीं है, कुछ भी गलत नहीं है, अगर भारत इस बात की मांग करता है कि हम हमें सुरक्षा को लेकर खत लेकिन मुझे कही न कहीं एक दर एक देश्चत रहती थी पाकिस्तान जाने में तो यह अपने आप में पूरे क्रिकेट बिरादरी का जो भारती क्रिकेट खिलाडी है उनको बेयान करता है इसी तरीके से अगर आप न्यूजी लेंड को देखें न्यूजी लेंड ने दो जार साब जोशी जी राजिव शुकला साब तो एशिया कप में आके हमारे लहोर में खाने खाके गए हैं आप उनकी किताब का हवाला दे रहे हैं अभी दो साल पहले राजिव शुकला साब आपके और पिछले साल आये उन्होंने लहोरी को जहां की कह रहे थे कि हमें साब में खिलाडियों का हवाला देते हुए उनको कोड़ करना उससे ये जाहिर होता है कि वहां सब को खिलाडियों में दहशत है अगर सचिन तंडूलकर के समय में यदि खिलाडी दहशत में थे तो हो सकता है इस बात की संभावना से आज आप इंकार नहीं कर सकते कि आज क को पूरा पाकिस्तान गुमाएंगे, अपने साथ मिल के गुमाएंगे, आप आके पहले जाइजा लेके जाएए कि आपको किसी से खौफ आता है, आप को किसी से डर ह要ता है, जहां जहां, लेकर जाएंगे. और राना बाबर हयाजी हमारे मित्र हैं, हमें इन पर कोई संदे नहीं है, बुद्धा भारती टीम का हो रहा है, आप तो बहुत आप यहां आएंगे, हम भी आपकी बड़ी खातिरदारी करेंगे, मैं जानता हूँ कि आप जाएंगे, हम जाएंगे तो आप भी खातिरदारी क होता है ना कोई एक लेवल होता होगा कि जी हमें इस लेवल की सिक्यूरिटी चाहिए तो आप उस तरह की अपनी डिमांड समने रखिए कि आप A, B, C, D हमें इस लेवल की security दीजिए और फिर ये इनका काम होगा कि उनको पूरा करना आप दो बाते एक पहले देखे ने clarity of thought चाहिए कि क्राउस बाटर टायरिजम हो रहा है किसी सुरत में भी नी जाना बात खतम कहानी खतम लेकिन अगर security का मसला है तो उसमें बात हो सकती है ना वो तो इतना बड़ा मसला नहीं है आप अपनी जिस भी लेवल की आपको security चाहिए आपको satisfaction के लिए तो आप उसमें बात करिए कि हमें इस लेवल की top notch लेवल की security चाहिए और आपका क्या ख्याल है कि पाकिस्तान अपनी जो best available services है वो टीम top level की security परवाइट करेंगे और फिर आपको अगर कह रहे हैं कि अगर उनको यहां पर कोई खच्छा है किसी भी हवाले से या if they want to go back तो चालिसमें की फ्लाइट है चार्टर त्यारे में अच्छे वी आईपी तरीके से आएंगे और जाएंगे तो clarity of thoughts यहां पर दूसी तरफ से मिसिंग है बॉल अब पाकिस्तान के कोट में नहीं है बॉल इंडिया के कोट में और अगर यह hybrid model हो जाता है तो पाकिस्तान में तो 25-25 साल के बाद ICC का हिमन्ट हो रहा है इंडिया में तो हर दूसरे साल होता है अभी अगले साल वहां पे एशिया कप होगा उसे अगले स इसी इंग्लेंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड ने भी इसका समर्थन किया है उसने कहा कि अगर भारत वहां नहीं जाना चाहता तो निश्यत तोर पर यह कहीं और जगा कराना चाहिए लेकि मैं इसके पक्ष्ट में तूर्णमेंट नहीं और जगा हो लेकिन अगर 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 जोशी जी पर prot Wiz ई इसका हल जो है एक hybrid model हो सकता है क्योंकि जितनी दूरी कराची से दुबई की है और वह शिरलंका और बाकी जगा और जगा ठूरुनमेंट को कराना इंडिया के मैचों की बात कर रहा हूं में वो वहारिक नहीं है तो इसलिए अगर भारत दुबई में जाकर खेले क्या बुराई है अगर आने वाले समय में पाकिस्तान और इंडिया का मैच हो रहा होता दो हजार तेईस के वर्ल्ड कप में तो इंडिया को कभी अच्छा ना लगता इंडिया को कभी इंडिया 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 इंड पाकिस्तान पर बाइब करता है उन्हों ने यह नहीं कहा कि पाकिस्तान में नहीं होना चाहिए और हाइब्रेट मॉडल पर होना चाहिए यह ज़रूर कहा है इंडिया एक हकीकत है क्रिकेट की दुनिया में आप सुपर पावर आप कहलें उनके बगाएर तो यह सोचा नहीं जा सकता कि यह चैंपिन्स टॉफी हो जो के हकीकत दी है कि अच्छा है रिजवान है, अदर जी कुछ तो आप लोग एकसेप्ट करते हैं, कुछ तो सुपर करते हैं कि क्या हमारा किरकेट हो और कहां आप लोगों की टीम है बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ आप सभी खास मेमानों का जोड़ने के लिए वक्ती कमी है हमारे साथ चर्चा में आज के लिए फिलाल इतना ही आप सभी खास मेमानों का हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए शुक्रिये